आज के एपिसोड में आपका स्वागत है। एपिसोड की शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, Global Hunger Index यानी GHI किस संगठन द्वारा जारी किया जाता है? ए विश्व बैंक, बी खाद्य और कृषि संगठन, सी कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्थ हंगर हेल्प, डी विश्व आर्थिक मंच। सही उत्तर है विकल्प सी कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्थ हंगर हेल्प। चलिए देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन को। हाल ही में वैश्विक भूखमरी सूचकांक यानी Global Hunger Index 2023 जारी किया गया है। इस सूचकांक में भारत को 125 देशों में 111वां स्थान दिया गया है, जबकि वर्ष 2022 में भारत 121 देशों में से 107वें पायदान पर था। भारत के पड़ोसी देश जैसे श्रीलंका 60वें स्थान पर, नेपाल उनहत्तरवें, बांग्लादेश इक्यासीवें और पाकिस्तान 102वें स्थान पर भी इससे बेहतर स्थिति में है। बता दें कि Global Hunger Index वैश्विक, क्षेत्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर भूख को व्यापक रूप से मापने और ट्रैक करने का एक उपकरण है। इसे कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्थ हंगर हेल्प द्वारा संयुक्त रूप से प्रकाशित किया जाता है। यह एक वार्षिक रिपोर्ट है जिसे पहली बार 2006 में जारी किया गया था। इसका उद्देश्य दुनिया भर में भूख को कम करने के लिए कार्रवाई शुरू करना है। इसके स्कोर को 100 पॉइंट के स्केल पर मापा जाता है, जिसमें 0 सबसे अच्छा, कोई भूख नहीं, जबकि 100 सबसे खराब स्कोर है। इसकी गणना चार संकेतकों के आधार पर की जाती है: कुपोषण या अल्पपोषण, चाइल्ड स्टनिंग, चाइल्ड वेस्टिंग और बाल मृत्यु दर। इसलिए विकल्प सी सही है। तो चलिए एपिसोड की शुरुआत करते हैं आज के प्रश्न के साथ। पहला प्रश्न है, काजू के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत में सबसे महत्वपूर्ण वृक्षारोपण फसलों में से एक है। दो, काजू के पेड़ की उत्पत्ति ब्राजील से हुई है। तीन, अंग्रेजों द्वारा इसे गोवा लाया गया था। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन को। हाल ही में गोवा के काजू को भौगोलिक संकेत यानी जीआई टैग प्राप्त हुआ है। आपको बता दें कि काजू भारत में सबसे महत्वपूर्ण वृक्षारोपण फसलों में से एक है, इसलिए कथन एक सही है। इसकी उत्पत्ति ब्राजील में हुई थी, इसलिए कथन दो सही है। सोलहवीं शताब्दी यानी 1570 में पुर्तगालियों द्वारा इसे गोवा लाया गया था, इसलिए कथन तीन सही नहीं है। गोवा राज्य में बागवानी फसलों में इसका क्षेत्रफल सबसे अधिक है। चले जानते हैं इसकी फसल के लिए आदर्श स्थिति, मिट्टी और जलवायु। इसकी खेती के लिए अच्छी जल निकासी वाली गहरी रेतीली दोमट मिट्टी सबसे अच्छी होती है। यह गर्म आर्द्र परिस्थितियों में भारतीय तटीय क्षेत्र के लिए बहुत अच्छी तरह से अनुकूलित है। 20 से 38 डिग्री सेल्सियस के बीच सापेक्षिक आर्द्रता 60 से पंचानवे प्रतिशत के बीच होती है। वर्षा 2000 से 3500 मिलीमीटर तक वार्षिक वर्षा आवश्यक होती है। अत्यधिक कम तापमान और पाला काजू की खेती के लिए अनुकूल नहीं है। इस प्रकार केवल दो कथन ही सही हैं, इसलिए विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में समाचारों में देखा गया सघन इंद्रधनुष मिशन 5.0 निम्नलिखित में से किस मंत्रालय की एक पहल है? ए वित्त मंत्रालय, बी स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, सी ग्रामीण विकास मंत्रालय, डी संस्कृति मंत्रालय।
सही उत्तर है विकल्प बी, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय। चलिए देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन को। हाल ही में गहन मिशन इंद्रधनुष 5.0 यानी IMI 5.0 का तीसरा चरण शुरू हुआ। मिशन इंद्रधनुष केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय का प्रमुख नियमित टीकाकरण अभियान है। यह मिशन सुनिश्चित करता है कि नियमित टीकाकरण सेवाएं देश भर में छूटे हुए बच्चों और गर्भवती महिलाओं तक पहुंचे। इस वर्ष पहली बार यह अभियान देश के सभी जिलों में चलाया जा रहा है और इसमें पाँच वर्ष तक के बच्चे शामिल हैं। इसका उद्देश्य राष्ट्रीय टीकाकरण अनुसूची यानी एनआईएस के अनुसार सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम यानी यूआईपी के तहत प्रदान किए गए सभी टीकों के लिए टीकाकरण कवरेज को बढ़ाना है। इसमें 2023 तक खसरा और रुबेला उन्मूलन के लक्ष्य के साथ खसरा और रुबेला टीकाकरण कवरेज में सुधार पर विशेष ध्यान दिया गया है, इसलिए विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस संदर्भ में नासा के पार्कर सोलर प्रोब का उल्लेख किया गया है? ए, एक नए ग्रह की खोज करने के लिए, बी, गति का एक नया रिकॉर्ड स्थापित करने और सूर्य के सबसे करीब पहुंचने के लिए, सी, मंगल ग्रह पर पानी की खोज करने के लिए, डी, दूर की आकाशगंगा का अवलोकन करने के लिए। सही उत्तर है विकल्प बी, गति का एक नया रिकॉर्ड स्थापित करने और सूर्य के सबसे करीब पहुंचने के लिए। चलिए देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन को। हाल ही में नासा के पार्कर सोलर प्रोब ने सूर्य के चारों ओर अपनी सत्रहवीं कक्षा के दौरान छह लाख पैंतीस हज़ार दो सौ छाछठ किलोमीटर यानी तीन लाख चौरानवे हज़ार सात सौ छत्तीस मील प्रति घंटे की वेग से यात्रा करते हुए एक नया गति रिकॉर्ड बनाया है। इस तरह इसने अपनी गति के पिछले रिकॉर्ड को ही तोड़ दिया है। उल्लेखनीय है कि पार्कर सोलर प्रोब नासा द्वारा सूर्य के कोरोना व सौर वायु का रहस्य जानने के लिए भेजा गया एक अंतरिक्ष यान है। यह मिशन वर्ष 2018 में शुरू किया गया था। इसका नाम फिजिसिस्ट यूजीन न्यूमैन पार्कर के नाम पर रखा गया है। गौरतलब है कि यह मिशन सूर्य की आवेशित कण हवाओं और उसके चुंबकीय क्षेत्रों पर आवश्यक डेटा एकत्र करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, इसलिए विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, गठिया रोग यानी आर्थराइटिस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक सूजन संबंधी संयुक्त विकार है। दो, इसके सौ से अधिक प्रकार मौजूद हैं। तीन, विश्व गठिया दिवस हर साल बारह अक्टूबर को मनाया जाता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन को। हाल ही में दुनिया भर में विश्व गठिया दिवस यानी वर्ल्ड आर्थराइटिस दिवस 2023 मनाया गया। आपको बता दें कि विश्व गठिया दिवस या विश्व गठिया रोग दिवस एक वैश्विक स्वास्थ्य जागरूकता कार्यक्रम है। यह हर साल 12 अक्टूबर को मनाया जाता है, इसलिए कथन तीन सही है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य गठिया रोग, इसके प्रभाव और इसके लक्षणों और उपचार के बारे में जागरूकता फैलाना है। वर्ष 2023 के लिए इस दिवस की theme living with an R M D at all stages of life रही। यहाँ आर एम डी का पूरा नाम रूमेटिक एंड मस्कुलोस्केलेटल डिजीज है।
गौरतलब है कि गठिया एक सूजन संबंधी संयुक्त विकार है जो जोड़ों और अन्य संयोजी ऊतकों के आसपास के ऊतकों को प्रभावित करता है, इसलिए कथन एक सही है। इसके सौ से अधिक प्रकार मौजूद हैं, जिनमें ऑस्टियोआर्थराइटिस और रूमेटाइड गठिया सबसे आम है, इसलिए कथन दो सही है। इसके प्रकार के आधार पर इसका उपचार भिन्न होता है, इस प्रकार तीनों कथन सही हैं, इसलिए विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा पोंटस शब्द किससे संबंधित है? ए, एक लंबे समय से खोई हुई टेक्टोनिक प्लेट, बी, गहरे समुद्र में रहने वाले जीवों की एक नई प्रजाति, सी, क्षुद्र ग्रहों का अध्ययन करने के लिए एक अंतरिक्ष मिशन, डी, यूरोप में एक प्राचीन सभ्यता की खोज हुई। सही उत्तर है विकल्प ए, एक लंबे समय से खोई हुई टेक्टोनिक प्लेट। चलिए देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन को। हाल ही में वैज्ञानिकों ने Pontus Plate नामक एक टेक्टोनिक प्लेट को फिर से खोजा है, जो 20 मिलियन वर्ष पहले गायब हो गई थी। यह प्लेट बोर्नियो में प्राचीन चट्टानों का अध्ययन करते समय मिली है। Pontus Plate कभी प्रशांत महासागर के आकार की लगभग एक चौथाई थी और आज के दक्षिण चीन सागर के नीचे मौजूद थी। यह प्लेट अपने अस्तित्व के दौरान पोंटस महासागर के नीचे स्थित थी। यह समय के साथ सिकुड़ती गई और अंततः ऑस्ट्रेलियाई प्लेट एवं चीन के नीचे दब गई, इसलिए विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, जी ट्वेंटी संसदीय अध्यक्ष शिखर सम्मेलन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, नवे पी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन भारत की संसद द्वारा किया गया। दो, इसकी थीम एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य के लिए संसद रही। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन को। हाल ही में नई दिल्ली में नौवें जी ट्वेंटी संसदीय अध्यक्ष शिखर सम्मेलन पी ट्वेंटी का उद्घाटन हुआ। जी ट्वेंटी संसदीय अध्यक्ष शिखर सम्मेलन भारत की संसद द्वारा भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के हिस्से के रूप में आयोजित किया गया है, इसलिए कथन एक सही है। इस शिखर सम्मेलन में जी ट्वेंटी सदस्य देशों के साथ साथ आमंत्रित देशों की संसदों के अध्यक्षों ने भाग लिया। अफ्रीका संघ के जी ट्वेंटी समूह में शामिल होने के बाद पैन अफ्रीकी संसद पहली बार इस शिखर सम्मेलन में आयोजित हुई। नवे पी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की थीम एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य के लिए संसद रही, इसलिए कथन दो सही है। इस प्रकार विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न है, कभी-कभी समाचारों में देखे जाने वाले Egyptian Vulture की आईयूसीएन स्थिति क्या है? A endangered, B extinct, C least concern, D near threatened. सही उत्तर है विकल्प ए इंडेंजर्ड। चलिए देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन को। हाल ही में पुणे से एक Egyptian Vulture को बचाया गया है। Egyptian Vulture यानी नियोफॉन परकनोप्टेरस यूरोप, मध्य एशिया और अफ्रीका का मूल पक्षी है। यह सर्दियों में भारत सहित एशियाई देशों की ओर यात्रा करता है। यह मनुष्यों के पास खुले शुष्क क्षेत्रों में रहता है जहां भोजन के बहुत सारे विकल्प हैं। इसकी आईयूसीएन स्थिति इंडेंजर्ड है, इसलिए विकल्प ए सही है। बता दें कि भारत में गिद्ध की नौ प्रजातियां पाई जाती हैं। अगला प्रश्न है, White Phosphorus Bomb के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह मनुष्यों के लिए हानिकारक नहीं है। दो, अंतर्राष्ट्रीय कानून के तहत इनका इस्तेमाल प्रतिबंधित है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही हैं?
ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। चलिए देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन को। हाल ही में इजरायली सेना पर आरोप लगाया गया कि वह गाजा की नागरिक आबादी पर व्हाइट फास्फोरस का उपयोग कर रही है। बता दें कि व्हाइट फास्फोरस एक मोमी रसायन है जिसमें तीखी लहसुन जैसी गंध होती है। इसे बेहद खतरनाक रसायन माना जाता है क्योंकि यह ऑक्सीजन के संपर्क में आते ही जलने लगता है। यह मनुष्यों के लिए हानिकारक है क्योंकि यह त्वचा और कपड़ों सहित कई सतहों पर चिपक जाता है, इसलिए कथन एक सही नहीं है। इसका उपयोग स्मोक स्क्रीन या हथियार के रूप में किया जा सकता है जिससे नागरिकों को नुकसान पहुंचता है और जीवित बचे लोगों पर इसका दीर्घकालिक प्रभाव पड़ता है। सफ़ेद फास्फोरस युद्ध सामग्री को अंतर्राष्ट्रीय कानून के तहत प्रतिबंधित नहीं किया गया है, इसलिए कथन दो सही नहीं है। इस प्रकार विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न है, Saraswati Samman किस क्षेत्र में महत्वपूर्ण उपलब्धियों के लिए दिया जाता है? ए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, बी लोक संगीत, सी साहित्य, डी पत्रकारिता। सही उत्तर है विकल्प सी साहित्य। चलिए देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन को। हाल ही में तमिल लेखक शिवशंकरी को उनके 2019 के संस्मरण सूर्यवामसम के लिए Saraswati Samman 2022 से सम्मानित किया गया। Saraswati Samman के के बिरला फाउंडेशन द्वारा दिए जाने वाला एक साहित्य पुरस्कार है। यह सम्मान प्रतिवर्ष भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में दर्ज भाषाओं में प्रकाशित उत्कृष्ट साहित्यिक कृति को दिया जाता है। इसकी शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी। पहला Saraswati Samman साहित्यकार डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन को उनकी आत्मकथा के लिए दिया गया था। Saraswati Samman के अलावा बिहारी पुरस्कार और व्यास सम्मान के के बिरला फाउंडेशन द्वारा स्थापित अन्य साहित्यिक पुरस्कार है। चलिए देखते हैं आज के एपिसोड के अभ्यास प्रश्न को। कभी-कभी समाचारों में देखे जाने वाला नालाबन द्वीप पक्षी अभ्यारण्य किस झील में स्थित है? ए चिल्का झील, बी पुलिकट झील, सी लोकटक झील, डी वेम्बनाड झील। इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में देना न भूलें। आज के लिए बस इतना ही। शुक्रिया।